हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Education Fighter में। मैं आपको बताऊंगी जंगलों की भूमिका लाने वाला एक बहुत ही खूबसूरत राज्य झारखंड के बारे में। शायद आप नहीं जानते होंगे। झारखंड जिसके नाम में ही छुपी है इसकी पहचान। झारखंड दो शब्दों से मिलकर बना है, झार और खंड। झाड़ का मतलब होता है जंगल और खंड मतलब टुकड़े। भारत के 28वें राज्य के रूप में अस्तित्व में लाए झारखंड को बिहार राज्य से 15 नवंबर 2000 को अलग करके बनाया गया है। बिहार की ग्रीष्मकालीन राजधानी का गौरव हासिल करने वाली रांची इसकी राजधानी है। एक ऐसा शहर प्रकृति ने अपने सौंदर्य को खुलकर लौटाया है। झारखंड राज्य को झरनों का शहर भी कहा जाता है। यहाँ विभिन्न प्रकार के झरने हैं। ऊंचाई पर स्थित होने के कारण यहाँ का मौसम बड़ा ही सुहावना रहता है। चलिए हम लोग देखते हैं भारत में झारखंड कहाँ अवस्थित है और कौन-कौन से राज्यों को छूती है। झारखंड की सीमाएं उत्तर में बिहार, पश्चिम में उत्तर प्रदेश एवं छत्तीसगढ़, दक्षिण में ओडिशा और पूर्व में पश्चिम बंगाल को छूती है। चलिए मैं आपको मैप के जरिए समझाती हूँ। ये भारत का मैप है जो रेड कलर में दिख रहा है। ये है झारखंड। इसके उत्तर में यहाँ देखें तो यहाँ बिहार है, पश्चिम में उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ को छूती है, दक्षिण में ओडिशा और यहाँ देखिए पूरब में पश्चिम बंगाल को छूती है। झारखंड एक आदिवासी बहुल राज्य है। झारखंड का स्कूली शिक्षा के मामले में पूरे देश में चौदहवां स्थान है, परंतु उद्योग धंधों के क्षेत्र में यह राज्य काफ़ी आगे है। खनिज संपदा के मामले में भारत की हृदय स्थली कहा जाने वाला यह प्रदेश अपने प्राकृतिक सौंदर्य के साथ ही ऐतिहासिक, औद्योगिक एवं धार्मिक महत्व के अनेक स्थानों की दृष्टि से पर्यटकों का भी पसंदीदा स्थल है। झारखंड का क्षेत्रफल उनासी हज़ार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर, यहाँ का घनत्व चार सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है। झारखंड राज्य की जनसंख्या तीन करोड़ उनतीस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ चौंतीस है। झारखंड राज्य की राजधानी रांची और यहाँ कुल जिले हैं चौबीस। झारखंड राज्य की राजभाषा हिंदी है। इसके अलावा यहाँ बत्तीस और भाषाएं बोली जाती है। झारखंड राज्य का गठन पंद्रह नवंबर 2000 को हुआ। झारखंड का सबसे बड़ा शहर jamshedpur है। भारत का पहला और पूरी दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा कारखाना टाटा स्टील jamshedpur में है। पंद्रह नवंबर को इसे बिहार से अलग करके बनाया गया है।
झारखंड का उच्च न्यायालय रांची। ये जो आप देख रहे हैं ये झारखंड की उच्च न्यायालय है जो रांची में स्थित है। तो आगे हम लोग देखते हैं झारखंड राज्य की प्रमुख नदियाँ। झारखंड में चार प्रमुख नदियाँ बहती है। वो प्रमुख नदियाँ हैं दामोदर, बराकर स्वर्णरेखा, शंख, कोयल। चलिए देखते हैं झारखंड की प्रमुख फसल। यहाँ की प्रमुख फसल है धान, गेहूँ, दलहन। यहाँ की आय का प्रमुख स्रोत है फसल, खनिज, वन संपदा। झारखंड की अर्थव्यवस्था खनिज और वन संपदा पर अवस्थित है। झारखंड राज्य में विभिन्न प्रकार के प्रमुख खनिज संपदा पाए जाते हैं, जैसे कोयला, लोहा, अभ्रक, मैंगनीज, यूरेनियम, तांबा, एस्बेस्टस, बॉक्साइट, माइका, सोना, चांदी, लाइमस्टोन। ये सारे प्रमुख खनिज झारखंड में पाए जाते हैं। यहाँ बड़े बड़े प्रमुख उद्योग हैं जैसे TISCO, TELCO, Bokaro steel, Hindustan copper limited, Usha industries, Hindustan zinc limited, Bihar sponge iron limited, uranium corporation of India आदि। यहाँ सब प्रमुख उद्योग पाए जाते हैं। झारखंड को प्रकृति ने अप्रतिम सौंदर्य और असीमित पर्यटन स्थलों से नवाजा है। झारखंड की प्रमुख पर्यटन स्थल है देवघर, बासुकीनाथ, रजरप्पा, तिलैया डैम, पारसनाथ की पहाड़ी, हुंडरू जलप्रपात, गौतम धारा, नेतरहाट, बेतला राष्ट्रीय पार्क आदि। ये सब यहाँ के प्रमुख स्थल हैं। अगर आप झारखंड आते हैं तो आपको इन सभी स्थानों पर एक बार ज़रूर जाना चाहिए। अंतिम में हम लोग देखते हैं झारखंड राज्य की प्रशासन। यहाँ विधानसभा मंडल में एक ही सदन है। विधानसभा के सदस्यों की संख्या इक्यासी है। यहाँ लोकसभा की चौदह तथा राज्यसभा की छः सीटें हैं। हम सभी झारखंड राज्य के बारे में जान ही गए हैं। अगर आपको जंगल, पहाड़, प्रकृति से प्यार है तो आपको झारखंड एक बार ज़रूर जाना चाहिए। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को शुरू से अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। बने रहें हमारे इस चैनल के साथ इस प्रकार के रोचक जानकारी प्राप्त करने के लिए। Thank you for watching this video.